सो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच में जो एशिया कप का चौथा मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि इस मैच में कौन-कौन ऐसा प्लेयर है जो बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाला है, हमको स्मॉल लीग टीम में किस प्लेयर को लेना है, ग्रैंड लीग में आपको किसको लेना है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात कि इस मैच में कैप्टन किसको बनाना है और वाइस कैप्टन किसको बनाना है। और इस वीडियो में हम पर्सनली ये भी देखेंगे कि इस मैच में कौन ऐसा प्लेयर है जो मेगा ग्रैंड लीग में ट्रंप प्लेयर रहने वाला है, जो प्लेयर आपको मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन दिला करके करोड़ों में विनिंग करवा सकता है। तो चलिए एक एक करके डिटेल में आपको समझाता हूं। उससे पहले Telegram चैनल में जुड़ जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहां पर ज्वाइन होना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर मैं आपको हर एक मैच का हंड्रेड परसेंट फ्री में टीम देता हूं, चाहे वो स्मॉल लीग का टीम हो या ग्रैंड लीग का टीम हो। जिस टीम के साथ पर्सनली मैं खेलता हूं सेम टू सेम वही टीम मैं आपको अपने Telegram चैनल में देता हूं। और इस मैच का भी फाइनल टीम टॉस के बाद वहीं पर मिलेगा, चाहे वो स्मॉल लीग का टीम हो या ग्रैंड लीग का टीम हो। तो Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाना। तो चलिए अब हम बात करते हैं इस मैच के बारे में। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका विकेट कीपर वाला सेक्शन है। अब यहां पर देखोगे तो आपको यहां पर दो प्लेयर दिखेगा, एक आपका आर गुरबाज जो अफगानिस्तान की तरफ से ओपनिंग करेगा और विकेट कीपिंग भी करेगा। उसके बाद आपका एम रहीम जो किधर से बांग्लादेश की तरफ से विकेट कीपिंग करने वाला है और पांच नंबर में बैटिंग भी करेगा। तो ये दोनों प्लेयर ना विकेट कीपर वाले सेक्शन में इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये दोनों प्लेयर विकेट कीपर वाले सेक्शन में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कहीं ना कहीं आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट तो देगा ही देगा और साथ ही साथ बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा। तो ये दोनों प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं यही बोलूँगा, अगर आप स्मॉल लीग खेलते हो या फिर ग्रैंड लीग खेलते हो तो दोनों टीम में इन दोनों प्लेयर को ले लेना, क्योंकि आर गुरबाज ओपनिंग करेगा और विकेट कीपिंग भी करेगा। उसके साथ साथ जो एम रहीम है वो तो विकेट कीपिंग करेगा ही, उसके साथ साथ ये बंदा पांच नंबर में बैटिंग करेगा और बैटिंग आने का चांस ज़्यादा होगा चूंकि ओडीआई मैच है, ओके ना। तो ये चीज़ देख करके आपको दोनों टीम में एससीएल और जीएल दोनों में आपको इन दोनों प्लेयर को लेना है, समझ में आ चुका है। लेकिन अगर आप मेगा ग्रैंड लीग में थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो, कुछ अलग करना चाहते हो, तो सिंपली मैं बोलूंगा विकेट कीपर वाले सेक्शन में आर गुरबाज को ड्रॉप कर देना और सिर्फ एक प्लेयर को ले लेना एम रहीम को, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा रिस्की हो जाएगा। तो अगर आपका काम है रिस्क लेना, अगर आपको पैसा चले जाने के बाद गम नहीं होता है मेगा ग्रैंड लीग में, तो आप ये वाला रिस्क ले सकते हो, या तो आएगा या तो जाएगा, सिंपल। लेकिन मैं बोलूंगा अगर स्मॉल लीग खेलते हो तो विकेट कीपर वाले सेक्शन में दोनों प्लेयर लेना काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। अब बात करते हैं बैट्समैन वाला सेक्शन। अब यहाँ पर देखोगे ना तो इसमें आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि इब्राहिम जडरान है, टी हरिडोय है, उसके बाद आपका आर शाह है, एच शाहिदी है, एन हुसैन है, बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ टॉप परफॉर्मेंस प्लेयर बता देता हूं जिस पर आपको फोकस करना है इस मैच में। जो प्लेयर इस मैच में परफॉर्मेंस करेगा ही करेगा बैट्समैन वाले सेक्शन में। एक आपका इब्राहिम जडरान पहला प्लेयर हो चुका है। उसके बाद आपका टी हरिडोय जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है इस मैच में बांग्लादेश के तरफ से, ओके ना। उसके बाद इधर से देखोगे ना तो एक प्लेयर आपका ये वाला देखो एन हुसैन, समझ में आ चुका है, ये तीन प्लेयर हो चुका है। यानी ये तीन प्लेयर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो इस मैच में कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस करके आपको देगा ही देगा। एक आपका आई जडरान, एक आपका टी हरिडोय, एक आपका एन हुसैन, समझ में आ चुका है। तो इस पर फोकस करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में। उसके बाद मैं आपको बताता हूं कुछ ग्रैंड लीग का की प्लेयर, ट्रंप प्लेयर जो आपको मेगा जीएल में आपको ट्राई करना है। तो एक आपका आर शाह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बैटिंग से पॉइंट देगा, याद रखना। और ये ट्रंप प्लेयर इस मैच में बन सकता है मेगा जीएल में, तो इस पर फोकस करना एक से दो टीम में मेगा जीएल में। उसके बाद यहां से देखोगे ना तो एच शाहिदी जो अफगानिस्तान का कैप्टन है, लेकिन इसका परफॉर्मेंस उतना सही नहीं होता है, तो आप चाहो तो इसको इग्नोर कर सकते हो। लेकिन मेगा जीएल खेलते हो तो आपको पता होगा मेगा जीएल में आपको वो करना होता है जो लाखों करोड़ों लोग नहीं कर पाते हैं, तो आप इस पर रिस्क ले सकते हो मेगा जीएल में, ओके ना। अगर चल गया तो बड़ा पारी खेल देगा। उसके बाद हम बात करते हैं नीचे वाला सेक्शन देखोगे, ये वाला प्लेयर एन जडरान, ये भी बेहतरीन प्लेयर है, याद रखना इसको। तो ये तीन प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक आर शाह, एक एच शाहिदी। एच शाहिदी का चांस बहुत कम लग रहा है, तो इसको ट्राई करना चाहो तो कर लेना। और नीचे से आपका ये वाला प्लेयर देख लो एन जडरान, समझ में आ चुका है। मैं यहाँ से इन तीन प्लेयर को हटा लेता हूँ और दो प्लेयर ऐसा है ना जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन सा प्लेयर मैं आपको दिखाता हूँ। एक आपका इधर से देखो ये वाला प्लेयर टी हसन पहला प्लेयर। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं इधर से कौन सा प्लेयर है, ये वाला एन शेख। ये दो ऐसा प्लेयर है ना, दोनों ओपनिंग करेगा बांग्लादेश के तरफ से, और दोनों प्लेयर इस मैच में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है मेगा जीएल में।
आप चाहो तो इन दोनों प्लेयर को ले लेना और आप चाहो तो इन दोनों में से किसी एक को जरूर ट्राई करना मेगा जीएल में। अगर दो टीम बनाते हो ना तो एक टीम में टी हसन को लेना और अगले वाले टीम में एन शेख को लेना। आप चाहो तो रिस्क लेने के लिए सी एंड वीसी भी बना सकते हो अगर आपको रिस्क लेना है तो, ओके ना, क्योंकि इसको बहुत कम लोग लेंगे अपने टीम में, लेकिन ये दोनों ओपनिंग करेगा बांग्लादेश की तरफ से, तो इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस बात को अपने दिमाग में अभी ही घुसा लो। एक आपका एन शेख, एक आपका टी हसन, ठीक है। और कोई प्लेयर इधर से नहीं मिलेगा जो इस मैच में परफॉर्मेंस कर सकता है। सब मैंने आपको समझा दिया है बैट्समैन वाले सेक्शन में कब किसको लेना है, ऑलरेडी आपको समझ में आ चुका है। अगर हम स्मॉल लीग के बारे में बात करें तो मैंने आपको बता दिया था, एक आपका इब्राहिम जडरान, एक आपका टी हरिडो, एक आपका एन हुसैन, ये तीन प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे स्मॉल लीग का बात करें या ग्रैंड लीग का बात करें। समझ में आ चुका है क्लियर कट, तो मैं इसको यहाँ से हटा लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ बल्लेबाजी के बारे में। अगर आप फैंटेसी खेलते हो और फैंटेसी में अच्छा खासा विनिंग करना चाहते हो और अगर आपको बल्लेबाजी ऐप के बारे में पता नहीं है तो आप अलग दुनिया में जी रहे हो, क्योंकि बल्लेबाजी ऐप में ना इस मैच के लिए तीन लाख का आपको मेगा जीएल मिलेगा, वो भी बहुत कम कॉम्पिटिशन के साथ। अगर आप मेगा ग्रैंड लीग नहीं जीत पाते हो तो एक बार बल्लेबाजी ऐप में खेल करके देखो, मेगा ग्रैंड लीग आपका जीतने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें कंपटीशन बहुत कम है। इतना ही नहीं, अगर आप बल्लेबाजी ऐप में फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करोगे मिनिमम से मिनिमम सौ रुपये अभी ना, और डिपॉजिट करते समय अगर deposit code B B ten use करोगे ना तो आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा रियल केस मिलेगा, बोनस केस नहीं, रियल केस, जिस पैसे को आप यूज कर सकते हो कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट होने के लिए। और यहाँ पर बहुत कम कॉम्पिटिशन है और बहुत कम कमीशन भी लिया जाता है। तो बल्लेबाजी ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना, ओके ना। इसमें और भी फीचर है, अभी मैं आप, आपको आगे बताने वाला हूं। तो चलिए अब बात करते हैं ऑलराउंडर वाला सेक्शन। अब इसमें ध्यान से देखना ऑलराउंडर वाले सेक्शन में, अगर यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे ना तो इसमें ऑलराउंडर वाला सेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको मिलेगा साकिब अल हसन, एम हसन मिराज, मोहम्मद नाबी और जी नेब। ये चार प्लेयर ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस मैच में। अगर यहाँ से हम जी नेब को हटा दें तो साकिब अल हसन, मेहदी हसन मिराज और आपका मोहम्मद नाबी, ये तीनों प्लेयर ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देगा। तो आप स्मॉल लीग खेलो या ग्रैंड लीग खेलो, दोनों में आपको इन तीन प्लेयर को कंसीडर करना ही करना है, ले करके चलना है, चाहे कुछ भी हो जाए। और सी एंड वीसी का काफी बेस्ट कंटेंडर हो सकता है इस मैच में ये तीनों प्लेयर, चाहे वो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो।
और इधर से नीचे में देखोगे ना जी नेब, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, यानी ऑलराउंडर वाले सेक्शन में ये चारों प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये चार नहीं लेना है, किसी को ड्रॉप करना है, तो आप जी नेब को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन मैं नहीं बोलूंगा, अगर आपका मन करे तो कर लेना, क्योंकि चारों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, इस बात को याद रखना। तो यहाँ से मैंने आपको समझा दिया है। और अगर आप कुछ अलग करना चाहते हो, मेगा ग्रैंड लीग खेलते हो, रैंक वन में जाना चाहते हो, रिस्क लेना चाहते हो, तो आपको करना क्या है, सिंपली यहां से ये तीन तो लेना है, उसके साथ साथ आप दो पर फोकस कर सकते हो, एक आपका मेहदी हसन पहला और एक आपका के जन्नत दूसरा। ये दोनों प्लेयर इस मैच में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बैटिंग भी करेगा और बॉलिंग भी करेगा। लेकिन लोग क्या करेगा जानते हो, इन दोनों प्लेयर को इग्नोर करेगा। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको वैसा नहीं करना है जो लाखों करोड़ों लोग कर रहे हैं, आपको वैसा करना है जो लाखों करोड़ों लोग करने की तो दूर बात, वो लोग सोच भी नहीं पाते हैं। तो सिंपली लोग क्या करेगा, मेहदी हसन और के जन्नत को ड्रॉप करेगा अपने टीम से। लेकिन अगर आप मेगा जीएल खेलते हो ना, तो मैं बोलूंगा इसका कॉम्बिनेशन करो, मेहदी हसन को भी अपने टीम में लो और के जन्नत को लो। अगर दो टीम बनाते हो तो एक में मेहदी हसन को ले लो, एक में के जन्नत को ले लो। किसको ड्रॉप करोगे, सिंपली मैंने बोल दिया, अगर ड्रॉप करने का आपका मन करे तो जी नेब को ड्रॉप कर देना अपने टीम से। समझ में आ चुका है, क्लियर कट ऑलरेडी मैंने आपको समझा दिया है। मैं दिखा देता हूं कॉम्बिनेशन आपको कैसे करना है। जैसे कि यहां से ये तीन प्लेयर ले लिए, ये तो लेना है। मान लो आप इसको नहीं लेना चाहते हो जी नेब को, इसके जगह पर मेगा जीएल में मेहदी हसन को ले लो, ठीक है, एक टीम में, या फिर दूसरा टीम में के जन्नत को ले लो। इस प्रकार से आपको कॉम्बिनेशन करना है। लेकिन स्मॉल लीग खेलते हो तो मैं बोलूंगा इन चारों के साथ आपको जाना पड़ेगा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो इस मैच में कहीं ना कहीं बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देगा और बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा ही करेगा, ओके ना। तो अब बात करते हैं बॉलर वाला सेक्शन जो कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसमें देखोगे ना तो आपको क्वालिटी बॉलर दिखेगा, जैसे कि अफगानिस्तान की तरफ से आपका राशिद खान जो भी ओडीआई में ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस करके आ रहा है। उसके बाद आपका मुजीब उर रहमान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है इस मैच में, आपका मुस्तफिजुर रहमान और आपका तास्किन अहमद, एस इस्लाम, फजल फारूकी काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन बॉलर है। लेकिन लेना कब किसको है ना, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं कुछ करने से पहले मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, जो आपका मुस्तफिजुर रहमान है ना, इस मैच में ट्रंप प्लेयर साबित हो सकता है। लोग क्या करेगा, इसके रिसेंट फॉर्म को देख करके इसको इग्नोर करेगा अपनी टीम में। लेकिन मैं बोलूंगा अगर मेगा जीएल खेलते हो ना तो अपने टीम में मुस्तफिजुर रहमान को लेना और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बनाना। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं कि जिस पिच पर मैच हो रहा है ना, वो पिच स्पिनर को भी सपोर्ट करेगा और भाई किसको सपोर्ट करेगा, फास्टर को भी सपोर्ट करेगा। और मुस्तफिजुर रहमान क्या है, फास्टर बॉलर है। वो रिसेंट मैच में परफॉर्मेंस इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि वो पिच स्पिनर को सपोर्ट करता था, लेकिन मुस्तफिजुर रहमान क्या है, फास्टर बॉलर है। लेकिन ये जो मैच खेला जाएगा ना वो ऐसा पिच पर खेला जाने वाला है जिसमें दोनों को सपोर्ट मिलेगा। तो मुस्तफिजुर रहमान आपके लिए ट्रंप प्लेयर बन सकता है इस मैच में। तो इस बात को ध्यान में रख करके आपको टीम बनाना है, समझ में आ चुका है। अब यहां पर देखोगे ना तो राशिद खान, मुजीबुर रहमान दोनों प्लेयर अफगानिस्तान की तरफ से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है और बांग्लादेश की तरफ से आपका तास्किन अहमद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन बॉलर आपको मिस नहीं करना है, एक राशिद खान, एक मुजीबुर रहमान और एक आपका तास्किन अहमद, ओके ना। और मैंने बता दिया मेगा जीएल में आपको मुस्तफिजुर रहमान को ट्राई करना है, काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ट्रंप प्लेयर बन सकता है इस मैच में मेगा जीएल में, ओके ना। और इधर से आपका एक और प्लेयर फजल फारूकी और आपका एस इस्लाम, इन दोनों पर भी फोकस करना। लोग इसको इग्नोर करेगा लेकिन जो लोग नहीं करते हैं वही आपको करना है, तब आप मेगा जीएल जीतोगे। तो यहाँ पर मैंने पूरा डिटेल में सब कुछ समझा दिया है। मैं आपको बॉलर वाला सेक्शन एक बार और समझा देता हूँ। राशिद खान, मुजीबुर रहमान और आपका तास्किन अहमद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में लेना है। उसके साथ साथ आपका इधर से मुस्तफिजुर रहमान, इसको तो छोड़ना नहीं, जीएल में आपको लेना है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस मैच में पिच के अकॉर्डिंग, ओके ना। उसके बाद इधर से आपका फजल फारूकी और एस इस्लाम, इन दोनों पर भी फोकस करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके मेगा जीएल के लिए, ओके ना। तो इस प्रकार से मैंने आपको पूरा डिटेल में समझा दिया है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं बल्लेबाजी ऐप के बारे में। और बल्लेबाजी ऐप में आपको स्टेट से फैंटेसी का एक बेहतरीन फीचर मिलता है। सिंपली इसमें आपको ट्रू और फॉल्स में आपको आंसर करना होता है और इसमें आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। जैसे कि इसमें सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे एक क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या बांग्लादेश इस मैच को अफगानिस्तान के अगेंस्ट जीतेगा। तो अगर आपको लगता है बांग्लादेश जीतेगा तो आपको ट्रू पर क्लिक करना है और अपना एंट्री लगा देना है। लेकिन अगर आपको लगता है बांग्लादेश नहीं जीतेगा, अफगानिस्तान जीतेगा, तो आपको फॉल्स पर क्लिक करना है। तो मुझे लग रहा है कि ये मैच कौन जीतेगा, बांग्लादेश नहीं जीत पाएगा, अफगानिस्तान जीतेगा। तो मैं सिंपली फॉल्स पर क्लिक करूंगा और अपना एंट्री लगा दूंगा, और अगर अफगानिस्तान जीतेगा तो मैं भी जीत जाऊंगा। तो अपने नॉलेज को ऐसे ही बर्बाद मत करो, बल्कि अपने नॉलेज को यूज करके बल्लेबाजी ऐप में पैसा कमा लो, ओके ना। इतना ही नहीं, इसमें आपको प्लेयर स्टॉक्स का एक बेहतरीन फीचर मिल जाता है जिसमें आप प्लेयर के स्टॉक्स को खरीद सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि राशिद खान का मैंने प्लेयर का स्टॉक्स खरीद लिया है, मुझे लग रहा है कि राशिद खान इस मैच में 70 से 80 पॉइंट या 90 पॉइंट आसानी से दे सकता है। तो मैं इसको करूंगा क्या, सिंपली गो लॉन्ग पर क्लिक कर दूंगा। आपको जो लगता है कि जो प्लेयर इस मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकता है सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट दे सकता है उस पर आपको गो लॉन्ग पर क्लिक करना है। और अगर आपको लगता है कि जो प्लेयर सबसे कम पॉइंट देने वाला है उसमें आप गो शॉर्ट पर क्लिक कर सकते हो और अच्छा खासा पैसा बना सकते हो। एक बार डाउनलोड करके तो देखो बल्लेबाजी ऐप को, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। और इतना ही नहीं, आने वाले समय में अभी एशिया कप का फाइनल मैच होने वाला है, उसके बाद सबसे बड़ा मुकाबला होने वाला है वर्ल्ड कप, जिसको देख करके बल्लेबाजी ऐप ने कुछ नया तैयार किया है, कुछ बड़ा करने वाला है अपने यूजर के लिए। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। समझ में आ चुका है मैंने आपको क्या समझाया। यहां पर मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया है कि कब किसको लेना है, स्मॉल लीग में किसको लेना है, ग्रैंड लीग में किसको लेना है, सब मैंने आपको बता दिया है। एक बार इजी से मैं आपको दिखा देता हूं। अब यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि इस मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाना है, चाहे वो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो। तो सबसे पहले देखना, मैं आपको सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन बताता हूं। एक आपका साकिब अल हसन, एक आपका आर गुरबाज, उसके बाद इधर से आपका राशिद खान ये वाला प्लेयर, और एक आपका ऑलराउंडर वाले सेक्शन में मोहम्मद नाबी। ये चार ऐसा प्लेयर है ना जिसको आप इस मैच में सी एंड वी सी बना सकते हो। कहीं ना कहीं ये चार प्लेयर आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन का पारी खेल करके दे सकता है, चाहे स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो। लेकिन ग्रैंड लीग में आपको किसको ट्राई करना है वो मैं आपको बता देता हूं। उससे पहले ये चार प्लेयर नोट कर लो। एक आर गुरबाज, एक आपका साकिब अल हसन, एक आपका मोहम्मद नाबी, एक आपका राशिद खान। अगर मेगा जीएल खेलते हो ना तो मेगा जीएल में आपको सी एंड वीसी कुछ अलग बनाना होता है। तो मेगा ग्रैंड लीग के लिए एक आपका बैट्समैन वाले सेक्शन में एन हुसैन सेंटो, उसके बाद आपका एम हसन मिराज, मेहदी हसन मिराज और एक आपका आई जडरान, ये वाला प्लेयर। ये तीन ऐसा प्लेयर है ना जिसको आपको मेगा जीएल में कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। और उधर मैंने चार प्लेयर दिया है उसको भी कर सकते हो। सब सब कुछ समझ में आ चुका है। एक आपका आई जडरान, एक आपका एन हुसैन, एक आपका मेहदी हसन मिराज। तो इस प्रकार से मैंने इस मैच के लिए एक परफेक्ट प्रिडिक्शन दे दिया है कि कब किसको लेना है, मेगा जीएल में किसको लेना है और स्मॉल लीग में किसको लेना है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। ट्रंप प्लेयर कौन रहने वाला है वो भी मैंने आपको दिखा दिया है। अगर ट्रंप प्लेयर मैं आपको दोबारा से रिपीट कर दूं तो एक बार ध्यान से समझना। पहला ट्रंप प्लेयर देखो ये वाला मुस्तफिजुर रहमान, पहला ट्रंप प्लेयर। उसके बाद आपका एक प्लेयर इधर से के जन्नत, दूसरा ट्रंप प्लेयर। उसके बाद देखोगे ना तो एक एन जडरान किधर गया ये वाला ट्रंप प्लेयर, तीन ट्रंप प्लेयर हो चुका है। और एक और ट्रंप प्लेयर होगा जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, थोड़ा इस पर फोकस करना। कौन है आपका टी हसन। ये चार इस मैच में ट्रंप प्लेयर रहने वाला है, तो इस पर फोकस करना। एक आपका एन जडरान, एक आपका टी हसन, एक आपका के जन्नत, एक आपका मुस्तफिजुर रहमान। ये इस मैच में टोटल चार ऐसा प्लेयर है जो मेगा जीएल में ट्रंप प्लेयर रहने वाला है, जो आपको रैंक वन में दिला करके करोड़ों में विनिंग करवा सकता है। तो अब मैं अपना फाइनल टीम दिखा देता हूं स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों का, जो मैंने बल्लेबाजी ऐप पर बनाया है, चूंकि मैं खेलता हूं बल्लेबाजी ऐप पर। तो आपको लेफ्ट साइड में मेरा स्मॉल लीग का टीम दिखेगा, और राइट साइड में आपको ग्रैंड लीग का टीम दिखेगा। अगर स्मॉल लीग टीम का बात करें तो आर गुरबाज विकेट कीपर वाले सेक्शन में, बैट्समैन वाले सेक्शन में आई जडरान है, एन हुसैन है और आपका आर शाह है। उसके बाद आपका साकिब अल हसन, एम हसन मिराज और आपका मोहम्मद नाबी ऑलराउंडर वाले सेक्शन में, राशिद खान, मुस्तफिजुर रहमान और आपका मुजीबुर रहमान और आपका तास्किन अहमद बॉलर वाले सेक्शन में है। कैप्टन साकिब अल हसन को मैंने बनाया है और वाइस कैप्टन मैंने राशिद खान को बनाया है। लेकिन फिर से वही बोलूंगा, ये मेरा फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि आपको भी पता है जब तक टॉस नहीं होगा तब तक टीम में बहुत सारा चेंजिंग होता रहेगा। तो उसी के बेस पर जो मेरा फाइनल टीम होगा, चाहे स्मॉल लीग का टीम हो या ग्रैंड लीग का टीम हो, वो मैं आपको अपने Telegram चैनल में देता हूं। तो Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाना और वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, क्योंकि ऐसे ही अभी पूरे एशिया कप और वर्ल्ड कप में विनिंग करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।